प्रियाग राज में पुलिस कस्टेडी में अतीक एहमद और उसके भाई अश्रफ की हत्या करने वाला मुख्या रूप सनी श्रिंग पश्यमी उत्तर प्रदेश के गैंगिस्टर सुन्दर बाटी का गुर्गा बताया जा रहा है सुन्दर बाटी वर्तमान में सोनबद्र जेल में बंद हैं आशंका जताई जा रही है कि अतीक और अश्रफ की हत्या जिस जगाना पिस्टल से हुई वे सुन्दर बाटी की नित्व से ही सनी को दी गई थी जानते हैं कि आखिर कौन है ये सुन्दर भाटी और उसका अतीक और अश्रफ की हत्या से कनेक्शन क्या है पताते हैं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गैंगस्टर सुन्दर भाटी पर हत्या का प्रियास रंगदारी लूट और मारपीट के करीब 60 से ज्यादा मुकत में दर्ज है भाटी को बीते साली अरेंदर प्रदान की हत्या के आरोप में आजीवन काराबास की सजा सुनाई गई है बरतमान में वे स्वनबद्र जेल में बंद है लेकिन लगबग देड़ साल पहले सुन्दर हमीरपूर जेल में बंद था इसी हमीरपूर जेल में सनी सिंग लूट की वारदात को अंजाम देने के चलते बंद था इसी जेल में सनी की दवंगई को देखकर गैंगिस्टर भाटी उसे अपने करीब लाया और दीरे दीरे सनी उसका चेला बन गया कुछ समय बाद सुंदर भाटी को हमीरपूर से स्वनबर्दर जेल में बंद कर दिया गया और सनी भी जेल से छूट कर बाहर आ गया इसके बाद में भाटी के गुरुगों के संपर्क में रहने लगा सुंदर के गैंग के पास 147 समय कई खतरना का तियार है उसका संपर्क पंजाब के कई असला तसकरों और कई गैंगिस्टर से भी रहा है माना जाराय के अतीक और अश्रफ के हत्यारोपी सनी सिंग को जो विदेशी जिगाना पिस्टल और दूसरे शूटर्स को जो पिस्टल मिली तो वे सुंदर भाटी के नेटवर्क से ही पहुचाई गई थी सनी सिंग से बरामत जिगाना प्रिस्टल का भाटी गैंग से कोई कनेक्शन है फिलाल इस पर आधिकारिक तोर पर पुलिस ने कोई बयान नहीं दिया है लेकिन अंदर खाने जाँ शुरू हो रही है और आखिर सनी सिंग और लवले इस्तिवारी जैसे मामूली बेग्राउंड के अपरादियों के पास तुर्किये की लाकों की कीमत वाली पिश्टल कैसे पहुंची ये वी एक बड़ा सवाल बना हुआ है अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें